इसके लिए टो जो आखिटेक्टर था इसका इसको हमने दो पार्ट में रिवाइट करती है तो एक पार्ट को बोलते हम बस इंटर इंटरफेस इनिट वी कॉल इंट दाज बीयाईएउ अब बस इंटरफेस रिच इनिट का काम क्या होता है तो उसमें उसके अलावा में कुछ चीज़े होती है मैंनली जो फंक्सन जो होता है क्या होता है तो सारा चीज दूसरा चीज इसमें क्या क्या सब्सक्राइब क्या होता है जैसे आपको याद होगा कि हम लोग जो भी एक इंस्ट्रक्शन से दूसरे इंस्ट्रक्शन पर स्विच करने के लिए जब हम लोग उसमें जा रहे हैं मेंबरी में स्विच करने के लिए क्या यूज कर रहे थे इंक्रिमेंट के लिए क्या यूज कर रहे थे पिपने सब्सक्राइब कर तो जैसे उसका नाम यहां बदलके इसका नाम कर दिया इंस्ट्क्षन-पॉइंटर तो कहीं पर आपको इंस्ट्रक्षिन-पॉइंटर मिलता है इसका नाम चेंज है यहां पर इसके साथ सारे क्यों है क्यों क्या करता है कि आपके प्रोसेसिंग में हल्प करता है आप टाइम को क्या आपको का और एक चीज़ें के लगी है वहां से एक से दूसरे लाने में ज़्या टाइम कहां तक लगता है उस टैम को रिदूस कर सकते हो क्या है तो क्या करता है आपका टाइम को रिदूस करता है इसके अब कांकूंस और कि अरिफ्मेटिक यह कॉर्फशन को ओसके मतलब तो फाइनल एक पी हो गया और दूसरा आपको सकते ओए एक्टीकूशन आफ टेटा प्र इसको फॉर्ट प्रफॉर्ण प्रफॉर्ण इसके अलाव इसमें क्या होता है इसमें दो जी पी और समय को हमतर के बोलते हैं जेनरल पर जिटर जेनर्ल पॉकॉस पीजिस्टर जेपर बीयों कि अब जैनरल पॉकॉस डेश्टर मैं जैसे कैसे इसे होता है सब्सक्राइब देखेंगे इसको एक्स होता है सी एक्स होता है एक्स का इंडिकेट करता है इस सिस्टीन विट कर सकते हो जैसे एक्स को कैसे लिख सकते हुआ एक्सटीन विट का एक्सटीन विट का एक्सटीन विट का एक्स जो रिखकर हो और एशी और फिश्टर होगा ऐसे विख कोई प्रॉब्लम है इस पर दिख रहा है आपको स्क्रीन पर जो मैं ट्रॉब कर रहा हूं इसको पार्ट में डिवाइट कर दो इसको मैं बोलूगा एच और इसको क्या बोलूगा एल बोलूगा और हायर ओडर का एच बोलूगा एच ठीक ना तो यह सारा चीज़ किसमें होता है अक्यूमिलेटर क्या होता है यह का मतलगा होता है इसमें जो अक्यूमिलेटर है वह लेकिन कितने में तो आप इसके मतलब इस प्रॉससर को ऐसा काव कर सकते हैं अब इसका ब्लॉक ड्राइग्राम एक बारी जल्दी से अगर नहीं भी आएगा तो उसके साफ से प्रपेर कर लेगा तो सबसे पहले मनाते हैं यहां पर अभी अब बनाया हो अब विद्राइग्र पता नहीं अब कि वान टूट्री फॉर फाइट इना सब्सक्राइब अब इसमें में क्या करूंगा वान टू टू ट्री फॉर यहोगा इसको मैं इसको में लिकूंगा पाल लिकली कमें प्यूंगष्टिट कमें लिकली कमें इसको मैं लिक्ता लिकाम इसको में लिकूंगान तो दॉर्टोंग्टों लिक़ंग्योंग्य घसकाम वान टुमा. इस्क्रीन वीजिवल है भी यह सार पॉइंटर नहीं काम करें रूप जाओ भी वन सेकेंड अधिक है तो यह हमारा हो जाएगा थी एच यह जाएगा थीक है एसी मेरा रहाएच और यह मेरा वज़ेगा ठीक है अच्छा एच और क्या बोल रहे हैं इसको बी एक्स इसको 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 अच्छा ऐसे इसके अलावा हमारे पास क्या आएगा इसके अलावा आजाएगा वारे पास सब्सक्राइब क्या होता है स्टैक पॉइंटर स्टैक पॉइंटर एक दोनों आपके जो है ना यह वाले दोनों यह आपके क्या है पॉइंटर से सब्सक्राइब एन ग्मेस स्टैक आवकर खांग एंडग सब्सक्राइन आपके इनेख प्रेस्टर सें इन इंडेक्स एसाई के मतलब क्या होगा सोर्स इंडेक्स और डियाई का मतलब डेस्टीनेशन इंडेक्स अभी बताएंगे इसका मतलब इसके अलावा यहां पर एक और चीज़ जो करते हैं 123 पर बदकेश घ्रोगात इस फिरोगा सी एस फिरोगा एस इस फिरोगा डिया स फिरोगा आई डिस है इसको मरना इन सबको हम थो सैगमेंट रिजिस्टर स्कूलत है है इस सबस्क्राइब यह हम आपके सारे जो है क्या है यह के सैङ्मेंट रिजिस्टर्स कि सैगमेंट ट्रिश्टर अब हम आपने दंग से बिना लेने इसको इसको मापत मैंसे कनेक कर देते हैं इसको पुद्ट से लेएंगे कर दो इसको इसको आप कर दो प्रेक्टिस हो जाएगा इसमें हम क्या करेंगे कि यहां पर आपका यह और फ्लैक हो जाएगा जैसे हम लोग उसमें बनाते थे इस वारे सेक्षिन में आपका इस एक में आपका होगा एल्यू इस फ्लैक ठीक है और यहां पर आपका हो जाएगा इस यहां पर आपका होता है भी आई यू जो बस इंटरफेस इनिट होता है याद होगा अप्यों बात किया था भी आई यू ठीक ना उसके बारे और इसके नीचे एक सिक्स बाइट का क्यों होगा इसक्स बाइट का वान टू त्री फोर फाइफ सिक्स पेस चला लिए लिए लूपस चलो हो जाया का अब क्या है आपको इसे सिक्स बाइट का एक क्यों होगा वासा। कि वाट से यह होगा फॉर्स्ट सेकेंड थार्ड फूर्थ फिफ्ट और सिक्स ठीक है इसेक्स बाइट के आपकर क्यों हो जाए गाएगा और इसके अलावार यहां पर आपका एक डिकोडिंग सॉप्रिट यहां पर आपको एक आपको बिसे क्ली दी कोड़िंग इंद इन तैमिंग कॉंड युड क्ट्रोल यूनिट यहां पे आप इसको क्लॉक देरों क्लॉक यहां पे वी सी सी ग्राउंड किसी को मीनिमुम मैक्सम मोड वाला तहीत है मिन मैक्स मैक्स मौड याभी मैने पतार थे में मैक्सम मौड क्या हूँग इसके यहां की कंट्रोल लाइन सो जाएंगें यह आपको बिया यू से बस इंटरफेस युनिट से आपका एड्रेस बस बाहर की तरह जाएगा एड्रेस बस टीक है ना ऐसे आपका डेटा बस होगा इसे मैंने एक और चीज़ आपको बताएं कि बस हाई इनेबल रेट राइट पार कई सारे इसमें बना देता हूं कि यहां पर देखो एड्रेस इसको लिखते हैं यह आपका हो जाएगा एड्रेस वाला इसमें आपके बहुत सारे चीज़े हो जाएंगे जैसे बी एची था आपका बस हाई इनेबल फिर आरडी बार डबलू आरडी बार सबका कम्वाइंड मैंने कर दिया डबलू आर बार ए इन टीए एड्रेस लाच इनेबल ठीक है डेटा ट्रांस्मिट रिसीव फिर बी एन इनेबल जो करते हैं डिटा इनेबल ठीक है और कुछ तो नहीं चुप रहे हैं इसको काउंट कर ले ना मेरी साबसे फॉर्टी आएगा टोटल यह दोनों मिलके आपके कितने आ जाएंग एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौधार स्टिक्यारा पारफ ठीक है और कंट्रोल लाइंग्स जोड़ोंगे मिलके टोटल मिलके फटी आ जाएंगे इनिवेस यह आपके टोटल आपका जो इसका ब्लॉप डाइंग्डाम है तो इसमें जो आपको सेग्मेंट रिजि लोगे जो पता याठ वी वाला जैदी आपको पता है जैसे मना उसमें होता था आ होता था वैसे इसमें लेकिन इसमें सारे अखेंड फेकली लेकिन उसका पट्रेश्टर भी यूज़कर जैसे आपको तो आपके को एक चीज कि जो माइक्रो प्रोसेसर है जो माइक्रो प्रोसेसर है और एट्यूरेट सिक्स तरह यह आपका लेकिन इसमें जो एड्रेस साइज कितना है एड्रस साइज कितना है इसका साइज होगा मेमरी जो मैक्सिम मेमरी के साइज होगा नौ से टाइज कितना होगा टू टू दी पाओ ट्वेंटी बाइट कि बाइट कि मुझा है तो एंट वान किलो बाइट को तुम किलोबाइट को जाका वह न मेगा मतलब क्या है कि जब जो आपका एट जो आपका एट जो आपको इस चीज को थ्याल से समझे वाले चीज़ तो आप टोटल कितना डामी यूज कर सकते मतलब कितना मेमरी कनेक कर सकते हैं मेमरी कनेक कर सकते हैं तो इससे हम मेमरी को हम मेमरी को ना कि सेग्मेंट करते थे जैसे क्या होता था एक मेमरी में डेटा भी उसी में स्टोर कराते थे इसमें क्या कर रहा है कि जो भी वन एंबी की मेमरी है ना कि मेमरी है उसको एंब disciplines कर दी है जैसे समझने चार पार्ट कर दी हैं रहासरे पार्ट होगया दो हो कि हमने चार पार्ट कर रखें मैंबरी उसमें चार पार्ट करते हैं आप जो एक पार्ट है ना यह वाला देखो इस एक पार्ट का साइज कितना है इस साइज सिस्टिफॉर के भी करते हैं में चार पार्ट कर देते हैं चार पार्ट कर देते हैं और में चार पार्ट में कितना हर पार्ट शिक्स्टिफॉर के भी कितने का होगा शिक्स्टिफॉर के भी कितने का होगा शिक्स्टिफॉर के लिए ज्यान से सम्चुछ चीज़ को वाट आम ट्रेंग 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 जो टोटल साइज एस मेमरी का कितना है वन मेगाबाइट का वन मेगाबाइट के मेमरी में हम क्या करें है चार पार्ट चार छोटे-छोटे मेमरी अलग-अलग मतलब और चार पार्ट का रख़ते शुरे के चार पार्ट बोलते हैं लोग किसके लीग ze स्टोर करा जो प्रोग्राम लिखते हो न उसको बोला जाता है कोड सेग्मेंट कोड सेग्मेंट का मतलब क्या है जैसे मैंने क्या करते थे कोड़ कोड़ भी उसी में पतब एक ही मेमरी कोड़ भी और डेटा भी सबकुछ क्या करते थे इस में क्या करना बड़ी सी मेमरी उसमें चार रखों आप एक पार्ट में एक चीज़ करेंगे हैं क्या करेंगे कोड सेग्मेंट है स्टैक सेगमेंट तो आपको याद हो रहा होगा कि जो स्टैक करते थे हम लोग कि इसमें एच दूरेट करना था जिसे मालों फूस और पॉप ऑपरेशन कर रहे होते थे कि हमको जोबी प्रोग्राम कॉं अलग से लिए हमने स्टैक सेंटर कराएंगे जो कुछ भी हमारा स्टैक सेंफ मेंट त PG ते सेग्मेंट में आएका इसमें डेसे सेग्मेंट मतलब क्या है कि हमने क्या करा मैमरी में चार पार कर रखेंव一 inherent हैं प्रोग्रम भी इंस्ट ! टैंप्रेरली नोटे सब्तानुलिए इसे हमने डीटेसियॉफ्य ऑ Columb picture जैसे सब्सक्रatव क्या होता है डीटा जैसे मालो कि आपने दो नमर्ब को एड़ क्या हुआ इसको मे economist Discovery आपको स्टोर कऱना तो कहा स्ट्ष चुह लूट को उसको आपने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया तो आपको किसमें स्टोर करना होगा कोड सेगमेंट पर स्टोर कराना होगा आपके पास तो पूरी बड़ी सी मेमरी है तो कोड कोड सेगमेंट उसमें सेलेक्ट करना है तो कैसे सब्सक्राइब को को मेरे को जो प्रोग्राम करना है मेरी बास समझे मैं कहां के पास अपको सेग्मेंट का कुछ होना चाहिए आपके पास अड्रेस जहां से पता चले कि अच्छाई कोड सेग्मेंट का जो कि आपका यहां पर जो सीएस यहां से देंगो सीस क्या होड करता है स्टार्टिंग एड्रेस ऑस कोड सेग्मेंट जो भी इसका सबस्क्राइब करने के सबस्क्राइब 我觉得 i am कि अब पिशलाई के स्टाइगमेटरस की से पता चले एक है। स्टार्टिंग इठर्स कहां पर स्टोर होगा इसमें में स्टार्टिंग इंटर्स तोर्फ इसमें स्टार्टिंग अब देखो मालो मेरे को पता चल गया जिसे मालो मेरे को पता हो गया कि इसका एड्रस का है सपोस करो मेरे पता चल गया कि इसका एड्रस है 4000 अब मालो मैं कोड लिखना है स्टार्ट करोगा तो पहले मैं 4000 लिखूंगा फिर दूसरा कोड कहा लिखूंगा 4001 पर फिर 4002 पर फिर 4003 ऐसे लिखूंगा तो जो कोड सेग्मेंट के अंतर जो नेक्स्ट मेरी बाद यहां से समझों इसमें कई सारे लियर्स हैं तो उसको समझना इंपॉर्टेंट है हमने क्या करा पहले मेमरी थी मेरे पास मैंने उस मेमरी को लेकिन अगर मैं मालनों कोई सेंट्सन को स्टूर करा रहा तो मेरे क्या चाहिए होगा उसके अंदर वह मेरे को किया उन बाइवन पॉइंट करना पड़ेगा उसके इन्सcue tex सग्मेंट के अंदर है इस गयां उसके जो संदोई इसको सेगमेंट के और ले इंस्ट्रे को और से बोलते हैं इंडेक्स एंडेक्स रीजिस्टर और एक्स्टर सेग्मेंट के अंदर کے इंस्ट्रक्षन के एक्स्टर सेग्मेंट के अंदर की इंस्ट्रक्षन का वह द्रस करें उसको बोलते हैं लोग डेस्टिनेशन इंडेक्स रेजटर फिर से बोलो यह आपको कई सारे लियर मतलब क्या है हमने क्या करा मैमरी थी मैमरी को ने सेग्में डेटा सेग्में अब जो भी सेग्मेंट हमने किया उसका स्टार्टिंग एड्रस नहां होगा इन सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो सग्मेंन का अट्रस कवन होल्डट करेगा इंस्ट्रक्शन पॉइंतर जना पॉड्फ सेग्मेंट में प्रोग्राम कॉउटर के काम क्वान करें स्टैक्सेञवंटर करेंगा एक से ही मैं पुछहूं कि दूसरा कॉन से से जैसे मालने स्टेक सेगमेंटि से से सिट्समेंट से लिए प्रोग्राम कांटर काम क्या कौन करेगा-स्टे क्वॉइंटर है ऐसे ही आपका आप का है अपका developer क्वाइंटर काम करेगा सोर्स इंडेक्स ऐसे एपका इसको आप कैसे लिखोगे क्या करोंगे समझाने का बस यही था कि कहां से सोर्स सेग्मेंट क्या है क्यों है कैसे इससे फाइदा क्या होगा इससे फाइदा ही होगा एक चीज तो आपको ध्यान में रखना होगा कि देखो ध्यान से वी इंपॉर्टेंट है पता नहीं इस सिलेबस में हैक ने बट बिना इसके तो पता नहीं एट्यूरिट से तो होगा तो जो जो आपका इस शिक्स्टीफोर के भी के मेमरी है तो इसको अगर माल लो इसको मेरे को एड्रेस करना हो 64 के मेमरी को एड्रेस करना हो तो मुझे कितने बिट के एड्रेस लाइन चाहिए होगी को बिताएगा गाच 64 के मेमरी को एड्रेस करना है तो हाव मेनी बिट्स ऑफ अड्रेसलाइं या फिर हाव मेनी एड्रेसलाइंज विल भी और एक कि कितने अड्रेस्ट लाइन चाहिए होगे पूर शिक्स्टीफोर के वी कि मेमरी को अगर हमको एड्रस करना हो कि तो कितने अड्रस लाइन चाहिए होंगे बताओ 16 अड्रस लाइन चाहिए होंगे और पूर अड्रस लाइन नहीं अड्रस लाइन चाहिए होंगे अरे भाई शिक्स्टीफोर के भी तो आपको याद होगा ना अड्रस लाइन चाहिए लेकिन प्रॉब्लम क्या है प्रॉब्लम ए है आपके पास जो यड्रस लाइन्स 108 5 में ब्रॉब्लम कितनी अड्रस लाइन से हों है 20 अध्रस लाइन चाहिए है है का सब्सक्राइब करते हैं पॉर एक्टरल लाइन क्यूं यूज़ करते हैं यह एक कोशिशन बातर में पूंक है हाहाँ है प्रशायद प्लैग रिजिस्टर में जो पूर एक्स्टा फ्लैग वह आपको बता रहा हूं वही बताने की पूर इसको अब मेरे को कंप्लीट करने तो अगर डिसकनेक्ट होता है तो आप कनेक्ट हो ज़्यादा नहीं पचाए थोड़ा थे बचाहिए इसको जल्दी से हम लो दो लेना पड़ेगा इसके बाद एक से दो ख्लास तो तो मैं क्या बतारा था कि जो एड-डियरेट सेटेसफ में कितने हैं आपके ट्वेंटी लाइन्स हैं ट्वेंटी एड्रस लाइन्स जैंटी की ते ने घुबर मतलब आपको फीजिकली कितने लाइनस हैं आपके 20 अट सीचलएटर्स की बाद करूं अगर कितने बिट का होगा हुगा मेरी पाञ़ समाझ रहुकिंत नहीं ठीक है एड पर नहीं चेहाएं ठीक striving आट सब्सक्राइब अब इसमें क्या होता है कि इसमें एक मैमरी एड्रस जनरेशन का कितने बिट का है कि sediment register अबसेग्मेंट कोई justement सेग्मेंट को सेग्मेंट यह आगा 16 गड़ का अब क्या करते हैं सेग्मेंट रिश्टर क्या कर रहा होता है टॉप वैल्यू होड्र कर रहा है इसे मालल वीकॉट सेग्मेंट है उसके राइट हैं स्टोर सस्टीन का है इसंने हमने क्या करा लेकिन होा तृक कि जो पैडिंग जो करा है आप इसके अलरवा क्या होता है ह одно वैल्य होता है ऑफसेट वैल्यू ऑफसेट वैल्यू यह होता है 16 बिट का अब क्या करते हैं इन दोनों को एड कर देते हैं यहां पर एक ऐसे हम एडर लगाएंगे कुछ एडर टाइप का ठीक है ऐसे करके यहां पर इन दोनों को एड करएंगे और जब एड करेंगे तब हमको फिجिकल डेर्फ और इसे जहां से जहँआ जो श्रपार गुक्त अध्र कोतो बहुत होगा ने सक्ष एक अच्टमेन्ट नुहां कि अब देखो मतलब में क्या कहना चाहूं देखो अगर जैसे माल लो जैसे माल लेता हूं कि जो आपका कोड सेग्मेंट है ठीक है कोड सेग्मेंट में स्टार्टिंग एड्रेस है सपोस्ट करा कि है 1235 1235 सबस्क्राइध और में निगरता है कि ऑफ सेट वैलू कहा से लेंगे हम से स्के पॉइंटर छाट सेग्मेंट का पॉइंटर क्या था इंस्ट्रक्शन पॉइंटर की वैल्यू इंस्ट्रक्शन पॉइंटर की वैल्यू है से टू थ्री तू थी